आज हम बात करेंगे घर में सुख शांति और dhan prapti ke upay के बारे में। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और ऐसी ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए चलिए शुरू करते हैं। घर में सुख शांति और dhan prapti ke upay इस प्रकार है। एक, घर का मुख्य द्वार हमेशा साफ सुथरा रखे तथा प्रकाश की उचित व्यवस्था रखे, उसे प्रकाशमय रखें। दो, घर की दहलीज पर सुबह उठते ही घर की मुख्य महिला एक साफ लोटे से जल डाले तथा दहलीज को हमेशा साफ सुथरा रखे तथा दहलीज के बीच कभी ना बैठें, क्योंकि यहाँ से लक्ष्मी घर में प्रवेश करती है। यह लक्ष्मी का स्थान है। तीन, घर के मुख्य द्वार पर हमेशा शुभ चिन्ह जैसे ओम स्वस्तिक बनाकर रखें। ये चिन्ह रोली हल्दी चावल को पीस कर मिलाकर बनाएं। चार, घर के मुख्य द्वार पर त्रिशक्ति का चिन्ह जिसमें ओम स्वस्तिक त्रिशूल हमेशा लगाकर रखें, जिससे नकारात्मक शक्ति घर में प्रवेश नहीं करती। पाँच, घर के मुख्य द्वार पर तोरण हमेशा लगाकर रखें, इससे नकारात्मक ऊर्जा घर में प्रवेश नहीं कर पाती है, घर का वास्तुदोष भी दूर होता है। छह, घर के मुख्य द्वार पर संध्यासमय घी का एक दीपक हमेशा जलाएं, इससे मां लक्ष्मी का घर में आगमन होता है। सात, घर में नकारात्मकता अधिक है तो द्वार पर शनिवार के दिन काले कपड़े में 200 ग्राम फिटकरी बांधकर लटका दे तथा हर महीने इसे बदलते रहें तथा पुरानी फिटकरी को बहते जल में फेंक दे तथा फिर नई फिटकरी काले कपड़े में रखे। आठ, दक्षिणमुखी द्वार है तो द्वार पर पंचमुखी हनुमान जी की तस्वीर हमेशा लगाकर रखे तथा तस्वीर हमेशा साफ रखे। नौ, मुख्य द्वार के बाईं ओर आक का पौधा लगाए। घर के बाहर खड़े होकर मुंह घर की तरफ करके अपना बाया देखे। दस, घर के द्वार पर तुलसी का पौधा लगाए। ग्यारह, मुख्य द्वार पर एक पानी का बर्तन भी भरकर रखे तथा उसमें फूल डालकर रखे, जिससे सकारात्मक ऊर्जा घर में प्रवेश करती है। ये सभी उपाय काम करते हैं। अगर विश्वास से किए जाए तो अपने जीवन के अनुभव से ये बात मैं कह रही हूँ। अगर विश्वास नहीं है तो कोई उपाय काम नहीं करता और हमेशा अपने भगवान से गलतियों के लिए क्षमा मांगते रहे तथा पल पल प्रभु का धन्यवाद करते रहे। मैं विश्वास के साथ कहती हूँ, ऐसा कोई उपाय नहीं जो काम ना करे। मेरे द्वारा बताए गए उपाय आपके हर काम बनाए, बस यही प्रभु से प्रार्थना करती हूँ।